श्रेय, मैं तुझसे ना बहुत ज़्यादा गुस्सा हूँ। तूने जितने भी फोटोज वीडियो मेरे यूज किए ना सब हटा दे, वरना मैं स्ट्राइक मार दूंगा, स्ट्राइक मार दूंगा, स्ट्राइक मार दूंगा।
और वही क्या हाल है सबके, कैसे हो सब गाइज, आप सभी का 2023 के QNA में स्वागत है।
Thank you.
आज की इस वीडियो में आप ही के बहुत सारे सवाल, लिटरली बहुत सारे सवालों का कुछ के जवाब दूंगा। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे बेसिक क्वेश्चन के साथ, जो कि बहुत सारे लोगों ने पूछा था। तो मेरा पूरा नाम है श्रेयांश कुमार, करंटली मेरी एज है 19 और मैं अभी रहता हूँ पटना बिहार में। एंड मेरे पास कोई भी खुद की कार, बाइक, हाथी, घोड़ा कुछ भी नहीं है, क्योंकि भाई मेरे को चलाना नहीं आता। हमारे घर में जो भी गाड़ी बाइक है वो मेरे पापा की है। अब बढ़ते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपके पापा का क्या रिएक्शन था जब आपने बोला कि आपको यूट्यूबर बनना है?
चलो तुम्हारे हिस्से की जमीन और जायदाद उठाओ, इसे निकल जाओ यहां से।
मजाक कर रहा हूँ, उनका कुछ खास रिएक्शन नहीं था। उन्होंने मेरे को बस ये कहा कि जो करना है करो, लेकिन पढ़ाई लिखाई नहीं रुकनी चाहिए। तो मैंने बोला ठीक है भाई। फर्स्ट इनकम से आपने क्या परचेस किया था? मैंने अपनी फर्स्ट इनकम से तो कुछ परचेस नहीं किया था, मैंने काफ़ी सारे पैसे जमा किए थे एंड कुछ टाइम बाद मैंने खुद का आईफोन 11 लिया था, जो कि मेरा पहला खुद का फोन था, खुद के पैसों से खरीदा हुआ। क्या आपके पास आपके ही चैनल का सबसे पुराना स्क्रीनशॉट है जब आपके कम सब्सक्राइबर्स थे? हाँ भाई, मेरे पास मेरे ही चैनल का सबसे पुराना स्क्रीनशॉट है जब मेरे लिटरली 30 या 40 सब्सक्राइबर्स थे। शायद आप में से कईयों को विश्वास ही नहीं होगा, तो आप ये स्क्रीनशॉट देख सकते हो। बहुत ही कम लोग को पता है कि पहले इस चैनल का नाम SK creations था जब मैंने स्टार्ट किया था। एंड बाय the way, अगर आप में से किसी को भी लग रहा है कि ये स्क्रीनशॉट फेक है या फिर मैं झूठ बोल रहा हूँ, तो आप स्क्रीन पे ये चैट का स्क्रीनशॉट देख सकते हो, जहाँ मैंने अपने एक फ्रेंड को 2017 में बोला था कि भाई तूने सब्सक्राइब किया है, प्लीज कर दे, ऐसा करे कुछ। जिसके बाद उसी बंदे ने मेरे को प्रूफ भी भेजा था कि हाँ भाई सब्सक्राइब कर दिया है। अब आप खुद गिन लो 2017 से लेके आज का साल 2023 कितना लंबा टाइम होता है। तो हाँ, 6 साल से मैं इस प्लेटफॉर्म पे हूँ। What is your opinion about Free Fire community in future as there is downfall of Free Fire? तो हाँ, मैंने इस टॉपिक के काफी सारे वीडियोस देखे हैं। I hope आपने भी देखा होगा, जहाँ पे लोग बोल रहे हैं कि फ्री फायर का डाउनफॉल आ गया है, बहुत सारे यूट्यूबर्स के व्यूज डाउन हो गए हैं। तो इसके पीछे सिर्फ एक एंड छोटा सा रीजन है और वो है लॉकडाउन। बताता हूँ कैसे। जब हमारी गवर्नमेंट ने लॉकडाउन अनाउंस किया था तो सारे स्टूडेंट्स, भले वो कॉलेज में हो या फिर स्कूल में हो, सबकी छुट्टी हो गई थी, जिसके वजह से ऑब्वियसली 24 घंटा घर में रहते थे एंड यूट्यूब वगैरह गेम खेलते थे। एज ए रिजल्ट उनके मोबाइल पे जितने भी वीडियोस आते थे आलतू फालतू वो सब देखते थे। तो इससे ये हुआ कि जो यूट्यूबर जैसे भी वीडियो डालते थे बिना किसी क्वालिटी के, बिना अच्छे वॉइस ओवर के, उनके भी सब्सक्राइबर्स बढ़ गए, व्यूज बढ़ने लगे। लेकिन जब लॉकडाउन हट गया तो वही स्टूडेंट्स अपने काम में बिजी हो गए एंड अब वो उतना नहीं देखते हैं। यही मेन रीजन है और कुछ भी नहीं है। मैं लिख के दे सकता हूँ, अगर फिर से लॉकडाउन आएगा तो सारे क्रिएटर्स के फिर से व्यूज बढ़ जाएंगे। आप में से जितने भी लोग स्कूल एंड कॉलेज में हो, क्या मैं सही बोल रहा हूँ या फिर गलत, नीचे बताओ। What is your biggest fear? तो मेरा सबसे बड़ा डर है कि मैं अपने यूट्यूब फैमिली को कभी भी नहीं खोना चाहता। मैं अपने यूट्यूब सब्सक्राइबर्स से अपने घर वालों से भी ज्यादा प्यार करता हूँ। I love you all. जल्दी जल्दी सब्सक्राइबर्स की तारीफ कर देता हूँ, फिर वीडियो में लाइक भी तो बढ़वाने हैं।
ब्रो।
You very chalak, bro.
तो <laughs> मेरा सबसे बड़ा डर है कि मैं अपनी मम्मी से दूर कभी भी नहीं होना चाहता। I am sure इस दुनिया का हर एक बच्चा अपनी माँ से बहुत ज़्यादा प्यार करता है, लेकिन मेरे कहने का मतलब है कि अगर कुछ लोग को बोला जाए कि क्या तुम अपनी माँ से 10 दिन दूर रह पाओगे, तो वो शायद कहते हैं हाँ, लेकिन मेरा जवाब होगा ना। शुरू में आपके चैनल पर व्यूज आता था एक मंथ के अंदर, तो भाई इसका जवाब है नहीं। जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि मैं लास्ट 6 साल से यूट्यूब पर वीडियोस डाल रहा हूँ। फ्री फायर को तो डालते हुए 3 साल हुआ, लेकिन उससे पहले मैं कुछ नहीं डालता था। एंड उस टाइम मेरे चैनल पर सिर्फ मुश्किल से 100 या फिर 200 व्यूज आते थे, जिनमें से आधे मेरे दोस्त के थे और आधे मैं फेसबुक को शेयर करता था, इधर उधर से आते थे बस। Why did you choose news and Free Fire for making videos? तो इसका जवाब है कि मैं काफी टाइम से यूट्यूब न्यूज चैनल जैसे कि नियॉन मैन एंड न्यूज बॉय को देखा करता था। एंड उस टाइम मैंने ध्यान दिया कि भाई फ्री फायर कम्युनिटी में ऐसे ज्यादा लोग है ही नहीं जो न्यूज कवर करते हैं। तो मैंने सोचा ये सही मौका है इस चीज का फायदा उठाने का, क्योंकि जब मार्केट में कंपटीशन कम होता है तो ईजी रहता है आपके लिए। और वही जब मैं धीरे धीरे फ्री फायर का न्यूज चैनल स्टार्ट किया, लोग मेरे वीडियोस देखना स्टार्ट किए, तो उसके बाद तो लिटरली बहुत सारे फ्री फायर के न्यूज चैनल आ गए थे। आपकी जब तबीयत खराब हुई थी तो आपका कितना खर्चा हो गया था? आप में से जितने भी लोग को नहीं पता कि ये भाई तबीयत के बारे में क्यों पूछ रहे हैं, तो आप मेरा ये वाला वीडियो जाकर देख सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली मेरे को एक सीरियस डिजीज हो गया है जिसको मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है उस वीडियो में। तो हाँ भाई, मेरे को एग्जैक्टली कितना खर्चा हुआ था वो तो मैं आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन राउंड फिगर जरूर बता देता हूँ। चलो बोलूंगा नहीं, वो आपके स्क्रीन में आ गया होगा, देख लेना। भाई ऐसी कोई बात जो किसी को नहीं पता अभी तक वो रिवील करो। ऐसी कोई बात जिसको अभी तक नहीं पता वो है कि मेरे इसी चैनल पे यानी कि SHREY YT पे एक ऐसी वीडियो है जो कि 3 से 4 साल पुरानी है एंड वहाँ पे मैंने पूरा फेस कैम के साथ डाला हुआ है। एंड वो वीडियो है टाइप्स ऑफ गली क्रिकेट प्लेयर्स ऐसा करे कुछ। वो वीडियो करंटली प्राइवेट रखा है मैंने एंड वहाँ पे सिर्फ 20,000 व्यूज है, लेकिन उस टाइम ये मेरे लिए बहुत ही ज्यादा व्यूज थे। एंड जब मैंने फ्री फायर का न्यूज देना स्टार्ट किया तो इस वीडियो को मैंने प्राइवेट कर दिया। Please pick my comment, क्या आपने कभी मम्मी और पापा के साथ में मार खाई है? इसका जवाब है मम्मी की तरफ से नहीं, पापा की तरफ से हाँ। और शायद से पापा ने मेरे को सिर्फ एक बार मारा था क्योंकि मैं कुछ बहुत ही बड़ा कांड कर दिया था, उसके बाद वो चीज़ कभी नहीं हुआ। और आपने न्यूज़ चैनल से पहले क्या करने का सोचा? Love from Nepal, thank you so much भाई। न्यूज़ से पहले मैंने सोचा था कि मैं गेम प्ले या फिर कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियोस डाला करूंगा एंड वो सारे वीडियोस अभी भी इस चैनल पे है, आप जाकर देख सकते हो। घर वालों को यूट्यूब के पहले पेमेंट में क्या रिएक्शन था? ऑब्वियसली भाई बहुत ही अच्छा रिएक्शन था, वो बहुत ही खुश थे, थोड़ी ना ये बोलेंगे।
पहली फुर्सत में निकल।
एडिटिंग और न्यूज़ कलेक्ट करने में कितना टाइम लग जाता है? एडिटिंग में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, मुश्किल से 20 मिनट या फिर आधा घंटा लगता है। मेन काम है न्यूज़ कलेक्ट करना है एंड उसके लिए मेरे को लग जाते हैं 2-3 घंटे, क्योंकि सारे यूट्यूबर्स का पहले लाइव स्ट्रीम देखो, फिर वीडियोस देखो, फिर community post, Instagram story and और भी बहुत कुछ, तो टाइम तो लगता ही है। क्या आपके गर्लफ्रेंड का चक्कर चल रहा है? कसम से पूछ रहा हूँ, मेरे से इतने सारे लोगों ने पूछा ना कि भाई गर्लफ्रेंड है, कितनी है, अरे कितनी है क्या होता है? तो मैं इसका जवाब साफ देता हूँ, नहीं भाई मेरी कोई भी गर्लफ्रेंड नहीं है, मैं सिंगल हूँ। And to be very honest मेरा ये सब में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है और ना ही मेरा मन है। अभी के टाइम में ध्यान लगाना चाहता हूँ खुद पे और चैनल पे। भाई 2024 का क्या प्लान है? भाई ऐसा तो मैंने कुछ सोचा नहीं है, लेकिन हाँ फिर मैं बता दूं, मेरा प्लान है कि मैं इस चैनल में ज़्यादा एक्टिव रहूँ पहले से एंड जो मेरा सेकंड चैनल है श्रेय आर्मी, वहाँ पे मैं यूट्यूब न्यूज़ देना स्टार्ट करूँ। वैसे मैं ऑलरेडी वहाँ पे देता हूँ लेकिन उतना रेगुलर नहीं, लेकिन अब से स्टार्ट करने वाला हूँ। सो मेक श्योर आपने उसको भी चेकआउट किया। तुम्हारी इनकम, झूठ क्यों बोलना भाई, आपको पता ही है अभी पहले की तरह व्यूज़ नहीं है किसी के भी, लेकिन ऊपर वाले के दया से एंड आपके प्यार से जितने भी अभी व्यूज़ आ रहे हैं उससे मैं आराम से कभी भी आईफोन 14 ले सकता हूँ। और अगर मैंने मंथली में ज़्यादा वीडियोज़ डाल दिए और स्पॉन्सर्स भी कर लिया तो वो ऊपर भी जा सकता है। ajjubhai और AmitBhai से कैसे मिले, प्लीज पिक my question. ये क्वेश्चन मेरे से बहुत सारे लोगों ने तब से पूछना स्टार्ट कर दिया जब मैंने इस शॉर्ट में ये बता दिया था कि इंडिया के दो सबसे बड़े यूट्यूबर मेरे फ्रेंड लिस्ट में हैं। तो हाँ, मैं बताता हूँ कि मैं ajjubhai एंड AmitBhai से कैसे मिला। तो सबसे पहले मैं AmitBhai का बताता हूँ, फिर ajjubhai का बताऊंगा, ठीक है। तो ये बात है आज से एक साल पहले की, जब वो अपने मेन चैनल पे लाइव स्ट्रीम कर रहे थे। एंड आपको पता ही होगा उस टाइम सारे फ्री फायर यूट्यूबर्स की खासकर कितनी ज्यादा वॉचिंग होती थी। एंड मुझे आज भी याद है उस दिन AmitBhai की वॉचिंग चल रही थी 30,000 या फिर 25,000 और मैं ऑब्वियसली उनका स्ट्रीम देख रहा था अपने न्यूज के लिए। एंड पता नहीं मेरा क्या मन किया, मैं सोचा कि भाई आज मेरे को भी इनके साथ खेलना है तो मैं भी ट्राई करता हूँ कस्टम में एंट्री लेने का। एंड ये बात आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि 25,000 कितने ज्यादा लोग होते हैं। एंड जब इतने सारे लोगों के बीच में उस कस्टम का आईडी पासवर्ड दिया जाएगा तो मेरा उस कस्टम में जाना एकदम इम्पॉसिबल काम है। लेकिन वही पता नहीं क्या उस दिन शायद मेरा लक बहुत ही अच्छा था एंड उस लक से मैं उस कस्टम में एंट्री ले लिया। अब मैंने सोचा कि भाई इतने बड़ा यूट्यूबर के कस्टम में आया हूँ तो मैं उनसे फाइट नहीं लूंगा बल्कि टीम अप करूंगा। एंड जैसे ही मैं उनके सामने गया, यानी कि AmitBhai के स्क्वाड के सामने गया टीम अप करने, भाई उन्होंने मेरे को वन टैप मार के मार दिया। ऑब्वियसली भाई मुझे बहुत ही बुरा लगा क्योंकि इतनी मेहनत से मैं उस कस्टम में एंट्री लिया था। एंड मैंने उसी वक्त उनको मैसेज भी कर दिया कि क्या यार AmitBhai क्यों मार दिए। आप उस चैट का भी स्क्रीनशॉट देख सकते हो जिसका उन्होंने रिप्लाई दिया था कि गलती से लग गया फिर तुक्का लग गया ऐसा कुछ। एंड इसके बाद मेरी उनके साथ जान पहचान हो गई और फिर उन्होंने मेरे को अपने फ्रेंड लिस्ट में ले लिया। अब आते हैं कि मैं ajjubhai यानी कि total Gaming से कैसे मिला। तो ये बात मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप दोनों को पता ही है कि ajjubhai एंड AmitBhai कितने अच्छे दोस्त हैं। एंड जब भी total Gaming अपने चैनल पर लाइव आते थे तो हमेशा AmitBhai के साथ ही खेलते थे। तो एक दिन जब ajjubhai लाइव स्ट्रीम करते थे तो उनकी टीम में AmitBhai भी थे एंड उसी वक्त AmitBhai ने मेरे को इन्वाइट दिया। मैं गया उनके ग्रुप में और मैंने देखा कि भाई ajjubhai भी यहाँ पे खड़े हैं। वो देख के मैं थोड़ा सा नर्वस भी हो गया था क्योंकि भाई total Gaming पूरे इंडिया के नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड के नंबर 1 फ्री फायर यूट्यूबर है। एंड जब मैं उनके साथ खेल रहा था पहली बार तो एक्सपीरियंस एकदम अलग था। मैं ज्यादा बात वगैरह नहीं कर रहा था, थोड़ा शर्मा भी रहा था। ये सब कुछ के बाद भी मैं उस दिन उनको बिल्कुल भी नहीं बोला कि भाई आप मेरे को फ्रेंड लिस्ट में ले लो, क्योंकि ऑब्वियसली यार ये सब कुछ अच्छा नहीं लगता है। लेकिन हाँ, जब मैं उनके साथ दूसरी बार या फिर तीसरी बार खेला था वो मेरे फ्रेंड लिस्ट में आ गए थे। तो हाँ, यही स्टोरी था कि मैं कैसे AmitBhai एंड ajjubhai से मिला। भाई आप इतना फ्री फायर यूट्यूबर्स की न्यूज कवर करते हो, कभी वो सपने में आए हैं? तो हाँ भाई, इसका जवाब है हाँ आए हैं। एंड वो है Desi Gamer. इसका रीजन ये है कि मैं आजकल उतना गेम खेलता नहीं हूँ एंड जब भी खेलता हूँ तो मैं अक्सर AmitBhai के लाइव स्ट्रीम पे ही खेलता हूँ। एंड सपने में ये हुआ था, अच्छा छोड़ो बताऊँ क्यों, आप खुद ही देख लो।
श्रेय, मैं तुझसे ना बहुत ज़्यादा गुस्सा हूँ। तूने जितने भी फोटोज वीडियो मेरे यूज किए ना सब हटा दे, वरना मैं स्ट्राइक मार दूंगा।
तो हाँ भाई, मैंने सपने में यही देखा था कि AmitBhai मेरे को धमकी दे रहे हैं। एंड मैं एक और चीज़ बोलना चाहूँगा, मैं जानता हूँ स्टार्टिंग का क्लिप देख के बहुत सारे लोग या फिर कुछ लोग खुश हो गए होंगे कि भाई अब तो SHREY YT की वाट लगेगी। तो भाई मैं आपको सिर्फ एक बात कहना चाहूँगा,
<laughs> प्रैंक हो गया आपके साथ।
तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। I hope आपको 2023 का QNA पसंद आया होगा। अगर आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।